नमस्कार, मैं Dr. Roopa Manglani, Ass.Professor हूँ पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट में। हमारा आज का टॉपिक है स्विस शासन में प्रत्यक्ष लोकतंत्र। तो जैसा कि हम जानते हैं कि स्विट्ज़रलैंड एकमात्र ऐसा देश है जहाँ प्रत्यक्ष लोकतंत्र का अस्तित्व आज भी मौजूद है और ये अपने आप में एक बहुत अनोखी व्यवस्था है, क्योंकि स्विट्ज़रलैंड 20वीं शताब्दी में भी प्रत्यक्ष लोकतंत्र को अपना रहा है। स्विट्ज़रलैंड का एक पूर्ण कैंटन जिसका नाम है ग्लेरस और चार अर्ध कैंटन जिसका नाम है ओब वॉल्डन, निड वॉल्डन, इनर अपेंजल और आउटर अपेंजल, उसमें प्रत्यक्ष लोकतंत्र प्रचलित है। तो ये प्रत्यक्ष लोकतंत्र किस तरह से प्रचलित है अगर हम उसे देखें तो स्विट्ज़रलैंड में प्रत्यक्ष लोकतंत्र के जो उपकरण हैं वो प्रारंभिक सभाएँ हैं, लोक निर्णय हैं और आरंभक हैं। प्रारंभिक सभाएँ जो हैं वो लोकतंत्र में स्विट्ज़रलैंड के कैंटनों में जहाँ विधानमंडल का काम जो है वो प्रारंभिक सभाओं द्वारा किया जाता है। ये जो कैंटन है इनमें पाँच कैंटन हैं, इसमें 20 साल से अधिक आयु के स्त्री पुरुष वाद विवाद में भाग लेने के लिए जिन्हें मत देने का अधिकार भी होता है वो स्विट्ज़रलैंड में एक जगह एकत्रित होते हैं और इन सभाओं को प्रारंभिक सभाएँ यानी लैंड्सजिमेंट कहा जाता है। लैंड्सजिमेंट जो है उसका काम है कि अगले साल तक के लिए प्रशासनिक कार्य चलाने हेतु एक कार्यकारिणी परिषद का चुनाव करे और इस कार्यकारिणी परिषद के प्रधान को लैंड्समैन कहा जाता है। ये कार्यकारिणी परिषद गत साल के प्रशासनिक काम, आगामी साल के प्रशासनिक काम की रिपोर्ट की नियत योजना और आगामी वर्ष के लिए बजट प्रस्तुत करती है, बजट पारित करती है। यह सभा कैंटन के न्यायाधीशों और अन्य सरकारी अधिकारियों और राज्य परिषद के लिए प्रतिनिधि भी चुनती है। एक पूर्ण कैंटन और चार अर्ध कैंटनों में अपनाई गई इस व्यवस्था को लोकतंत्र का सर्वोत्तम रूप कहा जाता है, क्योंकि इसके नागरिक प्रत्यक्ष रूप से शासन व्यवस्था का संचालन करते हैं। और हॉब्सन कहते हैं कि प्रभुसत्ता जनता में रहती है, इसका सीधा उदाहरण यहाँ मिलता है। तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र के अन्य उपकरण हैं लोक निर्णय और आरंभक। तो अगर हम लोक निर्णय और आरंभक को देखें तो लोक निर्णय दो प्रकार के होते हैं। लोक निर्णय को हम जनमत संग्रह भी कहते हैं, रेफरेंडम इसे कहा जाता है। लोक निर्णय इस विचार पर आधारित है कि हर कानून आवश्यक रूप से जनता की इच्छा की अभिव्यक्ति होनी चाहिए, इसलिए जनता को व्यवस्थापिका द्वारा पारित विधेयकों पर निषेधाधिकार यानी वीटो का अधिकार भी प्राप्त होना चाहिए। लोक निर्णय का तात्पर्य यह है कि विधानमंडल द्वारा पारित कोई विधेयक कानून का रूप तभी ग्रहण करता है जब तक कि जनता उसे स्वीकृति प्रदान करे। यदि जनता विधेयक को अस्वीकृत कर दे तो उसे रद्द समझा जाएगा। लोक निर्णय के दो रूप होते हैं, अनिवार्य लोक निर्णय और ऐच्छिक लोक निर्णय। अनिवार्य लोक निर्णय का आशय है कि विधानमंडल द्वारा पारित सभी विधेयकों पर लोक निर्णय आवश्यक है और बिना जनता की स्वीकृति के ये विधेयक कानून का रूप ग्रहण नहीं कर पाएँगे। ऐच्छिक लोक निर्णय का तात्पर्य है कि संविधान द्वारा निर्धारित जनता की एक निश्चित संख्या निश्चित समय के भीतर विधानसभा द्वारा पारित विधेयक पर लोक निर्णय की मांग करे, तभी वह उसके लिए प्रस्तुत किया जाएगा, अन्यथा नहीं।
यदि जनता द्वारा इस प्रकार की मांग न की जाए तो विधेयक बिना लोक निर्णय के ही स्वीकृत समझा जाता है। जहाँ तक आरंभक का सवाल है तो आरंभक आरंभक भी लोक निर्णय से एक कदम आगे है। लोक निर्णय में तो जनता को कानून के संबंध में निषेधात्मक या वीटो शक्ति प्राप्त है, लेकिन आरंभक में इससे सकारात्मक शक्ति प्राप्त है। आरंभक के द्वारा जनता को यह अधिकार दिया जाता है कि वो किसी विधेयक का प्रारूप तैयार करे अथवा प्रस्ताव के रूप में विधानमंडल से मांग कर सकते हैं तो विधानमंडल उस प्रस्ताव के आधार पर कानून का निर्माण कर सकती है। इसके दो प्रकार हैं, सविन्यासित और अविन्यासित। तो सविन्यासित के अंतर्गत स्वयं जनता स्वयं ही विधानमंडल के सम्मुख विधेयक का पूर्ण प्रारूप प्रस्तुत करती है, भाई ऐसा ऐसा विधान होना चाहिए और विधानमंडल इस प्रारूप को बिना किसी संशोधन के जनता के सम्मुख अंतिम निर्णय के लिए प्रस्तुत कर देती है। जहाँ तक अविन्यासित आरंभक का सवाल है तो इस आरंभक के अंतर्गत जनता विधानमंडल के सम्मुख कुछ निश्चित सिद्धांत रखती है और यदि विधानमंडल इन सिद्धांतों से सहमत होता है तो उसके आधार पर उस विधेयक का निर्माण होता है और यदि विधानमंडल इन सिद्धांतों से अहम असहमत हो तो इन सिद्धांतों को जनमत जानने के लिए प्रस्तुत किया जाता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि आरंभक के दो प्रकार हैं, सविन्यासित और अविन्यासित आरंभक। और हमने देखा कि लोक निर्णय के भी दो प्रकार हैं, अनिवार्य लोक निर्णय और ऐच्छिक लोक निर्णय। तो इसी तरह से प्रत्यक्ष लोकतंत्र का जो है कुछ पक्ष समर्थन करते हैं, स्विट्जरलैंड के प्रत्यक्ष लोकतंत्र को अच्छा मानते हैं और कुछ लोग जो है वो प्रत्यक्ष लोकतंत्र का विरोध करते हैं। वो कहते हैं साहब ये प्रत्यक्ष लोकतंत्र की जो बात है वो बेमानी है। तो हम सबसे पहले देखेंगे कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र के पक्ष में जो तर्क है वो ये दिए जाते हैं कि पहली बात ये कहा जाता है कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र से कानूनी प्रभु पर प्रतिबंध लगा है। प्रत्यक्ष लोकतंत्र से जो है वो जो भी संप्रभु संपन्न व्यवस्थापिका है तो उसके कानून निर्माण के कार्य में जनता की इच्छा अनुसार करेगी, ऐसा ये नियत हुआ है। तो सदैव ही जनता हमेशा ही जनता की इच्छा अनुसार विधानमंडल काम नहीं करता, तो लोक निर्णय और आरंभक जो है उसे मर्यादित रखते हैं। दूसरी बात, लोक निर्णय जो है वो शासन की त्रुटियों का उपचार है। अगर शासन से, विधानमंडल से कोई कानून ऐसा निर्मित हो जाए जो कि जनहित में नहीं हो, तो लोक निर्णय के माध्यम से उस त्रुटि का उपचार किया जा सकता है। आरंभक भी शासन की भूलों का उपचार है। मान लीजिए अगर किसी विषय विशेष पर शासन का ध्यान ही नहीं जाए तो आरंभक के माध्यम से जनता ये कह सकती है कि भाई इस विषय पर कानून बनना चाहिए। एक और महत्व की बात यह है कि राजनीतिक दलों का जो महत्व है वो कम हुआ है। जब लोक निर्णय और आरंभक के आधार पर जनता स्वयं ही कानून निर्माण का काम करती है तो राजनीतिक दलों का महत्व, उसकी बुराइयाँ कम हो जाती हैं।
दूसरी बात, जनता से संबंधित राजनीतिक विषयों के प्रति जागरूकता आई है। लोक निर्णय और आरंभ के आधार पर जनता को सार्वजनिक जीवन में अधिक भाग लेने की प्रेरणा और अधिक राजनीतिक शिक्षा प्राप्त होती है। बेंजोर के शब्दों में हम कह सकते हैं कि ये व्यक्तिगत निर्वाचकों की राजनीतिक शिक्षा में वृद्धि करता है। इसी तरह से जनता और प्रतिनिधियों में संबंध स्थापित होता है। विधायक अपने कर्तव्य के प्रति ज़्यादा से ज़्यादा सजग होते हैं। कानूनों को नैतिक शक्ति प्राप्त होती है। राइस भी कहते हैं कि लोगों की स्वीकृति के कारण कानून अधिक शक्ति और सम्मान प्राप्त कर लेता है और जनता इसका पालन करती है या करवाती है, उसे अपना परम कर्तव्य मानती है। क्योंकि देखिए, जनता का लगाव हो जाता है कि ये कानून हमारा है, हमारे द्वारा बनाया हुआ है, तो इसलिए जनता उसको लागू भी बहुत अच्छी तरह से करती है। उसे लगता है कि हाँ, ये हम, हमारी गलती नहीं हो सकती और हम जो है देशभक्ति की भावना में वृद्धि होती है। क्योंकि जनता जनता हमेशा जागरूक रहेगी, देशभक्ति और राष्ट्रवाद की भावना बढ़ेगी, जनता क्रांति नहीं करेगी। उसे लगेगा हमारा ही तो शासन है, हम ही तो कानून निर्माता हैं, तो इससे क्या होगा, एक लगाव होगा। तो ये बताया है, लेकिन इसके कुछ दोष भी हैं और दोष के संबंध में ये तर्क दिए जाते हैं। ये कहा जाता है कि साधारण जनता कानून निर्माण का जटिल कार्य करने के योग्य ही नहीं है, क्योंकि विधेयकों का प्रारूप तैयार करना, फिर विचार करना, फिर उसको निर्माण करना, वो इतना जटिल है कि साधारण जनता में इन कार्यों को करने की योग्यता नहीं होती। इसी तरह से व्यवस्थापिका के सम्मान में कमी, ये कहा जाता है कि जब कानून निर्माण के संबंध में अंतिम शक्ति व्यवस्थापिका के हाथ में नहीं होती तो व्यवस्थापिका के सम्मान में बहुत कमी हो जाती है और ऐसी स्थिति में अधिक योग्य व्यक्ति व्यवस्थापिकाओं की सदस्यता प्राप्त करने के इच्छुक ही नहीं होते। ड्यूप्स नामक एक विद्वान हुए हैं, उन्होंने कहा है कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र के उपकरणों को अपनाने से व्यवस्थापिका केवल एक परामर्शदात्री संस्था ही बन गई है, जिसका काम है केवल परामर्श देना। व्यवस्थापिका अनुत्तरदायी और लापरवाह हो जाती है, ये भी कहा जाता है। ये भी कहा जाता है कि समय और धन का अपव्यय होता है और ये कहा जाता है कि राजनीतिक दलों और अवांछित व्यक्तियों का शक्तिशाली हो, होते हैं इससे। दूसरी बात ये कहा जाती है कि लोक निर्णय में तो संशोधन ही संभव नहीं है, क्योंकि रेफरेंडम या लोक निर्णय में ये कहा गया है कि कानून का या तो पूरी तरह से स्वीकार कीजिए या पूरी तरह से अस्वीकार कीजिए। इसके अंतर्गत कानून में संशोधन की कोई बात ही नहीं कही गई है। और क्या होता है, रूढ़िवादिता को प्रोत्साहन मिलता है। कैसे मिलता है भाई? सामान्य व्यक्ति रूढ़िवादी होता है, उसके लिए प्रगतिशील कानून को स्वीकार करना ही बहुत कठिन है, तो बनाना तो दूर की बात है। तो ऐसी स्थिति में लोक निर्णय को अपनाने का परिणाम रूढ़ रूढ़िवादिता को प्रोत्साहन देना है। इस प्रकार स्विट्जरलैंड के प्रत्यक्ष लोकतंत्र में के पक्ष में भी कुछ तर्क दिए जाते हैं और उसके विपक्ष में भी कुछ तर्क दिए गए।
लेकिन हम सार रूप से ये कह सकते हैं कि लोक निर्णय और प्रारंभक की जो पद्धतियाँ हैं, प्रत्यक्ष लोकतंत्र की जो पद्धतियाँ हैं, वो जनता को वास्तविक राजनीतिक शक्ति प्रदान करती है। ये तो सही बात है कि वास्तविक राजनीतिक शक्ति प्रदान करती है, लेकिन इसके साथ ही इसका उचित रूप में प्रयोग किया जाना चाहिए और जनता में उच्च राजनीतिक जागरूकता बहुत ज़रूरी है। अगर जनता जागरूक नहीं होगी तो लाख प्रत्यक्ष लोकतंत्र की पद्धतियाँ हो, जनता मान लीजिए भाग ही नहीं ले उसमें, तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र की पद्धतियों के साथ साथ जनता क्या हो, जागरूक हो। और जनता जो है स्विट्ज़रलैंड की जागरूक है, इसीलिए स्विट्ज़रलैंड में लोक निर्णय और आरंभक के प्रयोग की स्थिति ये है कि उसका प्रयोग प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है और ये इसकी सफलता का सबसे बड़ा प्रमाण है, क्योंकि किसी चीज़ का प्रयोग बढ़ रहा है तो उसका मतलब लोग बड़े उत्सुक हैं। तो ये कहा जा सकता है कि स्विट्ज़रलैंड के साधारण नागरिक से जब भी कोई पूछता है कि भाई आपके यहाँ प्रत्यक्ष लोकतंत्र है तो आप उसके परिणाम से संतुष्ट हैं, तो ये माना जाता है, रेपार्ड नामक विद्वान ने भी माना है, तो निश्चित रूप से हाँ में उत्तर देता है स्विट्ज़रलैंड का नागरिक, क्योंकि वो उस उसे पता है कि उसे लगता है कि आरंभक और लोक निर्णय उनके राजनीतिक जीवन और उनके जीवन का एक अंग है, इसलिए उस पर अब संदेह नहीं है वहाँ के नागरिकों को। वो इन विधियों के अनुयायियों का जो अंधविश्वास है वो समाप्त हो चुका है और वो इसका बड़ा अच्छे से प्रयोग करते हैं, बहुत ज़िम्मेदारी के साथ प्रयोग करते हैं और इसीलिए ज़िम्मेदारी के साथ प्रयोग करने की वजह से ही ये जो पद्धतियाँ हैं ये प्रचलन में हैं। तो आप जो है इस टॉपिक का को अध्ययन करें और इसमें कोई दिक्कत आए तो हमें हम इस पर बात करते हैं। और मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अक्सर परीक्षा में ज़रूर पूछा जाता है, लोक निर्णय क्या है, कितने प्रकार का होता है, आरंभक क्या है, कितने प्रकार का होता है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र है तो उस पर एक टिप्पणी लिखिए, प्रत्यक्ष लोकतंत्र के गुण दोष बताइए। तो ये सब आप इसका अध्ययन करें। इसमें छोटे और बड़े दोनों तरह के प्रश्न बनते हैं और इसमें कोई दिक्कत आए तो हम उस पर बात करते हैं। कंपटीशन में भी अक्सर ये स्विट्ज़रलैंड, दुनिया भर में स्विट्ज़रलैंड ही एक ऐसा देश है जहाँ पाँच कैंटनों में आज भी डायरेक्ट डेमोक्रेसी, प्रत्यक्ष लोकतंत्र, जनता खुद शासन व्यवस्था के कार्यों में भाग लेती है, खुद विधान निर्माण करती है, तो ये बहुत बड़ी बात है। और जहाँ अनोखापन है वो हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए, क्योंकि एग्ज़ाम में इससे संबंधित प्रश्न आते हैं और आगे आपके कंपटीशन में भी आते हैं। तो इसका अध्ययन करें और ऑल द बेस्ट. धन्यवाद।